राग जौनपुरी राग जौनपुरी की उत्पत्ति आसावरी थाट से हुई है इस राग में गंधार, धैवत और निशाद अर्थात ग, ध, और नी ये तीनों स्वर कोमल और शेश सभी शुद्ध स्वर प्रियोग किये जाते हैं इस राग के आरोह में गंधार यानि गवर्जित स्वर है और अवरोह में सातों स्वर प्रियोग किये जाते हैं इस प्रकार इसके आरोह में छेह स्वर और अवरोह में सात स्वर प्रियोग होने के कारण इस राग की जाती शाडव संपूर है इस राग का वादिश्वर धैवत यानि धह है और समवादिश्वर गंधार यानि गह है इसका गायन समय दिन का दूसरा प्रहर है राग जानपूरी के आरोह अवरोह और पकड किस प्रकार है सबसे पहले सुनिए आरोह सारे मार पार धानी साथ और अब आवरोह सारी नापार मागरे साथ इस राग की पकड इस प्रकार है मार पार नीधार पार धार मार पार गरे मार पार अब प्रस्तुत है मार पार धा माप गरे साथ अब प्रस्तुत है अब प्रस्तु थे इस स्वर्मालिका का अंतरा मामा अपा धानी सा सरगारे सानी साधापा मामा अपा साधापा पडमा पगरे सारे मापा अभी आपने सुनी राग जौनकुरी की स्वर्मालिका अब सुनिए इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना बोल है अचल रहा जो अपने पत पर अचल रहा जो अपने पत पर लाख मुसीबत आने में अचल रहा जो अपने पत पर अब प्रस्तु थे इस रचना का अंतरा मिले सफलता जग में उसको जीने में मर जाने में जीने में मर जाने में अचल रहा जो अपने पत पर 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 राग रस बरसे राग राग रहते राग राग राग